हे गाइस, मेरा नाम है दीपांशु, आप देख रहे हो Bruni the Labrador vlog. आज मैं अपने डॉग को देने वाला हूँ फूड एक बढ़िया से ड्रूल्स का, देख सकते हो आप यहाँ पे है। तो मैं इसके आपको पहले रीजंस बताता हूँ क्या किस लिए देना चाहिए और क्यों देना चाहिए। गाइस पहले तो आप बड़ा पैक ना ही लो, तो मेरी बात मानो आप, बड़ा पैक लेने से आपको नुकसान हो सकता है बहुत ज़्यादा, क्योंकि कई डॉग्स रहते हैं जो कि बड़ा, ये जैसे कि अभी ड्रूल्स का है तो मेरा डॉग अच्छे से थोड़ा बहुत खा लेता है, लेकिन कई डॉग्स को पसंद नहीं आता। कई डॉग को पेडिग्री पसंद आता है, कई डॉग रॉयल कैनन नहीं खाते पेडिग्री खा लेते हैं, और ड्रूल्स नहीं खाते पेडिग्री खा लेते हैं। तो ऐसा होता है गाइस। तो आप पहले छोटा पैक लाओ, क्योंकि उसमें गाइस पहले पहले चेक करो आप क्या है कैसे है, आपका डॉग बराबर खा रहा है कि नहीं खा रहा है, फिर आप बड़ा पैक लाओ गाइस, इसमें कोई अर्ज नहीं है। तो गाइस मैंने बड़ा पैक लिया था सीधा पहले ये ड्रूल्स का, तो मैं आज इसको देने वाला हूँ। और कैसे देते हैं ड्रूल्स के ऑल पूरक खाना मतलब डॉग के लिए, तो मैं आपको भी इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो पे बने रहो गाइस, अच्छी वीडियो है, पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना हमारा channel Bruni the Labrador vlog. ये अपना ड्रूल्स है, ये इसको मैंने फाड़ लिया है, वैसे पुराना हो चुका है ये, वैसे एक दो महीना हो गया इसको मंगाया। और ये ब्रूनी देख रहा है खाने के लिए। <laughs> आपको पहले पानी लेना है, आधा आप पानी ले लोगे, फिर आपको इसको गैस में रख देना है। मैं गैस पे रख देता हूँ इसको। तो इसको गैस में ये पानी गर्म कर देता हूँ मैं थोड़ी देर में। थोड़ी देर आपको इसको कुनकुना करना है गाइस, बस और कुछ नहीं। तो गाइस अपना पानी गर्म हो चुका है, तो अपना पानी हम यहाँ पे रख लेंगे ऐसे। और आपको ये ड्रूल दिख रहा होगा ये वाला, आप कोई भी ले सकते हो, पेडिग्री ले सकते हो, रॉयल कैनन ले सकते हो, ड्रूल्स ले सकते हो, कुछ भी ले सकते हो आप, वीटअप का भी ले सकते हो। तो मैं इसको ओपन करता हूँ ये बॉक्स को, तो आपको कैसे मिलाना है मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने ड्रूल्स को एक डब्बे में भर लिया है पहले से ही, तो मैं इसको गर्म पानी में, सॉरी कुनकुने पानी में मिला देता हूँ।
थोड़ा मिला दूँगा मैं एक प्रकार से, आपको देख देख के मिलाना है गाइज। और कैसे और कैसे फीड देनी है मैं आपको दिखाता हूँ। <laughs> गिर गया था, सॉरी। अगर आप पेडिग्री देते हो अपने डॉग को अचानक से और फूड चेंज करते हो, जैसे ड्रूल्स में आते हो आप, तो क्या करना है आपको डे 1, ये देखिए डे 1 क्या देना है, इसको थोड़ा सा मिला के देना है। फिर डे 2 आपको थोड़ा सा और देना है, फिर से डे 3 को थोड़ा सा ज़्यादा देना है, फिर 4 5 6 7, फिर एकदम क्वांटिटी बढ़ा देनी है। एकदम अचानक से नहीं बढ़ाती होती गाइस, अचानक से कोई भी डॉग को आप एकदम अचानक से कोई भी फूड नहीं दे सकते। जैसे कि आप पेडिग्री दे रहे हो तो अचानक से ड्रूल्स दे दूँ, रॉयल कैनन दे दूँ, ऐसा नहीं होता गाइस। आपके डॉग पे बहुत ही ज़्यादा असर पड़ेगा इस चीज़ के लिए, आपको समझना चाहिए। तो पहले इसको हम गर्म कर लेते हैं अच्छे से। इसके गर्म होने के बाद पूरा ये उबल जाए, अभी तो गर्म है, पूरा उबल जाए, एक प्रकार से मोटा हो जाए तब आपको देना है। तो गाइस ये पूरा मोटा हो जाएगा तब मिलते हैं, ठीक है। तो बाय। तो ऑलमोस्ट गाइस ये उबल चुका है, तो देख सकते हो आप एक प्रकार से आपको अच्छे से दिख रहा होगा ये उबल चुका है अच्छे से। इसका पानी हम अलग कर लेंगे, आप चाहते हो तो अपने डॉग को दे सकते हो वो पानी। तो मैं रख लेता हूँ गाइस थोड़ा सा पानी इसमें, तो मैं पानी को पहले इसमें डाल देता हूँ, फिर आपको मिलता हूँ। तो गाइस मैंने पानी और फूड अलग कर लिया है। आप चाहो तो ये पानी दे भी सकते हो और फेंक भी सकते हो, लेकिन मैं इसको अपने डॉग को प्रॉपर देता हूँ। मैं ज़्यादा तो नहीं देता, लेकिन कभी कभार दे देता हूँ, कभी कभार नहीं देता, लेकिन आज दे रहा हूँ मैं। तो ये अभी गर्म है तो इसको थोड़ा ठंडा होने देते हैं और इसको एक बोल में रख लेता हूँ मैं, फिर ब्रूनी को देते हैं खाने के लिए। और इस पर हम लोग कुछ कुछ मिलाएंगे, जैसे कि दवाई, वो दिखाएंगे आपको। तो गाइज इसको हम ठंडा कर लेंगे, थोड़ा गर्म है ये और हद से ज़्यादा गर्म है, अपने डॉग को गर्म नहीं, ठंडा करके देंगे हम लोग। तो ये जब गर्म होगा तो इस पर हम लोग दवाई वगैरह मिलाएंगे और कौन सी दवाई मिलाएंगे वो भी आपको बताऊंगा मैं। तो गाइज ये ऑलमोस्ट ठंडा हो चुका है और आपको मैं एक पहचान कराता हूँ। ये वेब्रिक कंपनी का ऑस्टोपैड सिरप, ये कैल्शियम सिरप है गाइज, जो कि आप अपने डॉग को दे सकते हो रेगुलरली, जो कि बहुत ही है, ये हड्डी वड्डी दांत वांत वगैरह मजबूत करता है और गोबर पत्थर खाने से रोकता है। लेकिन गाइज आपको इसको मात्र एक ढक्कन मिलाना है। कंपनी क्लेम करती है कि 10 ml मिलाओ, लेकिन नहीं गाइज, 10 ml पिलाओगे तो डॉग खाता नहीं, पहली बात पीता नहीं खाना, चाहे आप कुछ भी खाना दो। हाँ, चिकन मछली की सब्जी देते हो तो इसको 10-15 ml मिला सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अब हम 5 ml मिलाएंगे। तो चलिए गाइज इसको मिलाते हैं, फिर देखते हैं। तो पहले मिलाने से पहले मैं इसको अच्छे से हिला लूँगा।
तो मैंने एक ढक्कन इसको ले लिया है, तो मैं इसको पूरे खाने में डाल दूँगा। डाल दिया मैंने। अब इसको बढ़िया से मिला लेंगे।
इसको बढ़िया से डॉग को सुगंध ना आए दवाई की, वरना वो नहीं खाएगा। एकदम बढ़िया से मिला लेंगे। अगर आप सूखा खाना और चावल देते हो और दही देते हो तो इसको मिलाओगे तो ओनली डॉग दही को ही खाएगा। चावल, सूखा चावल बहुत से डॉग नहीं खाते गाइस। हाँ, बहुत लोग के डॉग भी खा लेते हैं, बहुत लोग के डॉग नहीं खाते। तो चलिए इसको मैं देता हूँ खाने के लिए। रेडी?
हाँ बोलो, हाँ फिर मिलेगा डैडी। चलो एक मिनट एक मिनट, सिट सिट, नो। देखो गाइस अभी मैंने इसको मना कर दिया तो नहीं खाएगा। नो, बैठ जाओ बैठ जाओ, सिट सिट, खाना है फूड, नो, जा खा ले चल। Food no eating food training के लिए आपको वीडियो देखनी है गाइस, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। देख सकते हो इसने पूरा खाना एक प्रकार से चाट चाट के खा लिया है ऑलमोस्ट। बढ़िया लगा है। <laughs> हाँ, बोलने की कोशिश में ज़्यादा भौंकता नहीं। इस वीडियो अच्छी लगी होगी तो सब्सक्राइब करना हमारा चैनल, लाइक करनी हमारी वीडियो और शेयर करना अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर के साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तो अपना डॉगी अभी पानी पी रहा है, पानी पी के सो जाएगा ये तो।